हो गई। हाँ तो मेरे सभी अनमोल रतन को बहुत सारा गुड मॉर्निंग आज की क्लास का। मैं सुष्मिता त्रिपाठी आप सभी का बहुत सारा स्वागत करती हूँ Banking Wallah यूट्यूब चैनल पे। आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं? आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं weekly current affairs. ओके, तो चलो शुरू करते हैं और देखते हैं आज हमें क्या क्या करने हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो हम करेंगे एज यूजुअल 60 क्वेश्चंस है ना, तो वो अपन लोग करने वाले हैं। तो good morning, good morning, good morning. कल जिसका भी पेपर था, हुआ कैसा एग्जामिनेशन आप लोगों का? कल जिन लोगों का भी एग्जामिनेशन था, कैसा हुआ पेपर? बढ़िया, बहुत अच्छा, कैसा? गुड मॉर्निंग, अच्छा हुआ, ठीक ठाक हुआ? कल ऐसी अ, बताई जा रही थी, अ, ऐसी आशंकाएं जताई जा रही थी कि अगर आप लोगों ने 65 अबव किया है तो it was a good attempt, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने तो पेपर में मतलब कम ही अटेम्प्ट किए थे। कुछ बच्चे ऐसे थे जो 70 अबव किए थे। 80 वाले बच्चे मुझे नहीं मिले कल, ठीक है, मुझे 70 अबव वाले मिले, 80 वाले नहीं मिले। खैर चलो, एनीवे गुड मॉर्निंग। सभी लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि देखो पेपर कैसा भी हुआ हो, बिल्कुल पॉजिटिव रहो। अभी अपकमिंग एग्जामिनेशंस भी हैं, पढ़ाई करते रहो। ये मत सोचो कि ये वाला पेपर कैसा हुआ, वो वाला पेपर कैसा हुआ, पढ़ाई करते रहना। तुम्हारे हाथ में सिर्फ एक चीज़ है, वो है मेहनत। मेहनत करते रहो, बाकी फल तो मिलता रहेगा। But for that you have to work hard, very very hard work बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। अच्छा, अब आज की क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं? आज की क्लास में हम लोग बेसिकली MCQs करेंगे, लेकिन एक बात मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, MCQs हम लोग करते हैं उन सारी आ, उन सारे न्यूज़ की हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस को कवर करते हैं जो हम लोग पूरे हफ्ते पढ़े रहते हैं। तो जो पूरे हफ्ते आपकी क्लास होती है ये 6:45 AM पर होती है। जैसे आप देख सकते हो कि 23 घंटे में अभी यहाँ से लाइव होगी, ठीक है, यानी कल सुबह ये क्लास होगी। तो पूरे हफ्ते हमारी ये current affairs की क्लास चलती है, ठीक है। अब जो भी लोग सेशन में एक काम आप सभी लोग करोगे, इस सेशन पे पहले तो यहाँ क्लिक करोगे और दूसरा आप सभी लोगों को क्या करना होगा, रिमाइंडर सेट करना होगा। नोटिफाई में सभी लोग करोगे, रिमाइंडर सेट करोगे कि जब ये क्लास हो तो आप सभी लोग अपनी उपस्थिति बनाओ इस क्लास में, इस क्लास को अटेंड करो। फिर ये जो वीकली MCQs है इसमें जो हमने यहाँ पढ़ा है प्लस कुछ और नए क्वेश्चंस आप लोग कर लो, ताकि जितनी भी चीजें हैं सबकी सब कवर्ड हो जाए, ठीक है। तो ये काम सभी को करना है, जितने भी लोग हो आज की क्लास में सभी लोगों को ये करना होगा, ठीक है। यहाँ क्या करोगे, नोटिफाई भी करोगे, रिमाइंडर सेट करोगे। कल जब सुबह क्लास होगी तो उसमें सभी लोगों को आना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो, तो अब हम लोग अपनी आज की सेशन की तरफ मूव करते हैं और देखते हैं आज हमें क्या-क्या पढ़ना है। काफी कुछ चीजें हैं जो हम लोगों को आज भी कवर करनी है, इंपॉर्टेंट सब, ठीक है दोस्तों। So okay, starting the session, starting the CA quiz. Okay, सबसे पहला सवाल देखो, और मुझे मेरी पेन जरा मिल जाती तो अच्छा हो जाता। एक सेकेंड रुकना दोस्तों, पेन ही नहीं है यहाँ तो। ये आ गई। हाँ तो देखो सबसे पहला सवाल और आंसर करो। सबसे पहले सवाल में आपसे क्या पूछा जा रहा है कि अभी भी वर्ल्ड ओजोन डे सेलिब्रेट किया गया था 16 सितंबर को। वर्ल्ड ओजोन डे का कौन सा एडिशन था जो इस बार सेलिब्रेट किया गया है? ऑप्शंस आपके क्या दिए हुए हैं? ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं सत्ताईस, अट्ठाईस, पच्चीस, छब्बीस या उनतीस। क्या ये सवाल आते हैं? हाँ, ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये कौन सा वाला एडिशन था, तो अगर पूछा गया तो आप लोग कर सकोगे। एनीवे चलो इसका आंसर करो। मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? Twenty eight, twenty eight, twenty eight. आओ जरा देख लेते हैं इसके बारे में। तो जरा ध्यान दीजिएगा सभी लोग कि जो इसका सही आंसर है ये है ट्वेंटी नाइन्थ। जो हमारे देश के ministry of environment forest climate change है, ये सेलिब्रेट कर रहे हैं twenty ninth world ozone day. ठीक है, ये इस बारी twenty ninth world ozone day है जो, जो कि सेलिब्रेट किया गया था <clears throat> हमारे लोगों के देश में। ठीक है, अरे यार हाँ तो सुनो, वर्ल्ड ओजोन डे इसको हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की साइनिंग हुई थी, उसके बाद से ये सवाल भी बनता है कि कौन सी प्रोटोकॉल की साइनिंग के बाद से हुआ था। तो ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की साइनिंग के बाद से हुआ था। ये एक इंटरनेशनल एनवायरमेंटल ट्रीटी है। ये किस दिन फोर्स में आया था या कब शुरू शुरू में आया था? तो ये 1987 में इसको लेकर के चर्चा की गई थी और उसके अगले साल से हर साल से ये मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाया क्यों जाता है? इस दिन को मनाया जाता है ताकि हम लोग लोगों को ओजोन लेयर डिप्लेशन के बारे में अवेयर कर सकें कि कितनी खतरनाक हो सकती है और कैसे हम लोग लोगों को सचेत कर सकते हैं कि अपने एक्शंस ऐसे रखो कि ओजोन लेयर डिप्लीट ना हो। इस बार का जो थीम था ये था Montreal protocol, fixing the ozone layer and reducing climate change. ठीक है, ये इस बार का थीम था। नेक्स्ट देखिएगा, अभी अभी वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी ने प्रेजेंट किया था वन टाइम संगीत नाटक अकादमी अमृत अवार्ड। कितने लोगों को किया था? 84 आर्टिस्ट को। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि संगीत नाटक अकादमी जो है ये कौन सी मंत्रालय के अंडर आता है? Ministry of tribal affair, education, skill development, culture या मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म? कौन से मंत्रालय के अंडर ये पर्टिकुलर अवार्ड आता है? हाँ देखो ये अच्छा सवाल है, ये आता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर। ठीक है, तो जरा ध्यान दीजिएगा सभी लोग किसका सही आंसर था ministry of culture. Vice president Jagdeep Dhankhar ji ने संगीत नाटक अकादमी अमृत अवार्ड चौरासी आर्टिस्ट को दिया है। ठीक है, किस फील्ड में? तो डिफरेंट डिफरेंट आर्ट्स फील्ड है उसमें इनको ये दिया गया है। जो भी उनका अपनी तरफ से आ, उनका जो टैलेंट है उसको जो है यहाँ पर इन्होंने सम्मानित किया है। तो ये जो अवार्ड है इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था ताकि इंडियन आर्टिस्ट जिनकी उम्र 75 इयर्स है, ठीक है, और अभी तक उन्हें कोई अवार्ड नहीं दिया गया है, उन्हें ये अमृत अवार्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसके लिए किया गया था? उनके लिए जिनकी उम्र कितनी हो गई है, 75 साल से ऊपर हो गई, और आज तक अगर वो बहुत टैलेंटेड होने कोई अवार्ड नहीं मिला तो उन्हें ये अवार्ड दिया जाएगा। ठीक है, संगीत नाटक अमृत अकादमी अवार्ड, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, तो ये कौन सी मंत्रालय के अंदर आता है, याद रखिएगा, ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की अगर हम लोग बात कर लें तो फटाफट देखो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर अभी करंट किसके पास में है, करंट में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर किसके पास में है? देखो ये फिलहाल में जी किशन रेड्डी जी के पास में है। फिलहाल में ये किसके पास में है? जी किशन रेड्डी, ओके। और मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी पूछा जाता है ना कि इंडिपेंडेंट चार्ज किसके पास में है, तो दो लोगों के पास में इसका इंडिपेंडेंट चार्ज है। एक है अर्जुन राम मेघवाल, अर्जुन राम मेघवाल, और दूसरी है मीनाक्षी लेखी। कौन है? मीनाक्षी लेखी। इन दोनों लोगों के पास में इसका इंडिपेंडेंट चार्ज है। एक और भी बात, इस साल के बजट में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को कितने रुपीस दिए गए थे? इस साल जब बजट बनाया गया था तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को कितने रुपए का एलोकेशन किया गया था? 3399.5 करोड़। इसको आप लोगों को याद रखना है, ठीक है, कि इस बार के यूनियन बजट में इनका एलोकेशन था थ्री थ्री, हाँ, 3399.65 करोड़, ये इनका एलोकेशन था इस साल के बजट में। अगला देखो, Which Indian Coast Guard ship is currently on an overseas deployment to Asian countries from 11 September to 14 October as a part of India's ASEAN, uh, ASEAN initiative for maritime pollution? ठीक है, तो आपसे क्या पूछा जा रहा है? आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सी ऐसी आईएनएस है जिसको भेजा गया है आसियान में जो इनिशिएटिव हो रहा है उसके लिए वहां डिप्लॉय किया गया है। समुद्र प्रहारी, सिंधु केसरी, कवराती, रणविजय या फिर नन। Good morning. देखो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा समुद्र प्रहारी। समुद्र प्रहारी वो आईएनएस है जिसको अभी कहाँ भेजा गया है? जिसको अभी भेजा गया है इंडिया आसियान वाले पार्ट में, और अभी इसको भेजा गया हुआ है इंडोनेशिया, ताकि ये वहां पे जो एक्सरसाइज चल रही है उसमें ये पार्टिसिपेट कर ले। बाकी यहाँ पे आप तीन शिप्स देख रहे हो ना, सिंधु केसरी, कवराती, रणविजय, इन तीनों को कहाँ भेजा गया है? इन तीनों को सिम्बेक्स के लिए भेजा गया है। कहाँ? सिम्बेक्स। सिम्बेक्स क्या होता है? इंडिया और सिंगापुर के बीच का एक्सरसाइज। तो ये तीनों जो आ, बाकी की हैं ये इंडिया और सिंगापुर वाले एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेंगी, इंडिया और सिंगापुर। बाकी ये जो समुद्र प्रहारी है ये आसियान इनिशिएटिव में पार्टिसिपेट करेगी। अगला देखो, इनमें से कौन सी जगह पे international conference on dam dam safety किया गया है? नवी मुंबई, दिल्ली, गांधीनगर, बेंगलुरु या जयपुर राजस्थान? बताइएगा कहां पर हुआ है ये?
शूटर गेमर बता दूंगी, यूनियन टेरिटरीज वाला भी अभी जो बताया जा रहा है उसको सुन लो, ठीक है, वो भी बता देंगे। अभी पहले ये क्वेश्चंस कर लो। ऐसे बीच में क्या होता है कि पूरा पूरा जो फ्लो होता है ना वो टूटने लग जाता है, तो वो मैं नहीं चाहती हूँ कि फ्लो टूट जाए स्टूडेंट्स का। हाँ भाई, तो यहाँ आपका आंसर क्या होगा दोस्तों, इसमें आपका आंसर हो जाएगा जयपुर। ये कहाँ किया गया है? ये जयपुर राजस्थान में किया गया। बाकी हम लोग कुछ और नेम देख रहे हैं, जैसे इसमें आप लोगों को एक दिख रहा है क्या, एक दिख रहा है नवी मुंबई। नवी मुंबई के अंदर आप लोगों का जो है ना वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस हो, हो रहा है। क्या हो रहा है? वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस कहाँ हो रहा है ये? ये हो रहा है नवी मुंबई। दिल्ली के अंदर तो बहुत सारी बैठक हुई है, इसमें से एक याद रखिएगा ग्लोबल स्किल समिट, ठीक है। दिल्ली के अंदर की एक बैठक आप लोगों को जरा याद रखनी है जिसका नाम है ग्लोबल स्किल समिट, ठीक है। फिर आप लोगों को एक क्या दिख रहा है, गांधीनगर। ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर जो कॉन्फ्रेंस हुआ है वो गांधीनगर के अंदर हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या याद रखना है, कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेडिशनल मेडिसिन। और एक और नाम हमें दिख रहा है बेंगलुरु। तो दोस्तों बेंगलुरु के अंदर कौन सी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस हुई थी? बेंगलुरु के अंदर हुआ था वर्ल्ड कॉफी कॉन्फ्रेंस। क्या हुआ था? World coffee conference. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंसेस हैं जो अलग-अलग जगह हुई हैं, जो आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। चलो अगला देखो, In a move to expand the area in non-traditional state, the Rubber Board was implementing a project to bring 2 lakh hectares under natural rubber in northeastern state. कौन सा एक स्टेट है जिसमें ये नहीं किया जा रहा है, उसको छोड़ के बाकी हर एक स्टेट में इस एक्सपेंशन प्रोजेक्ट को किया जा रहा है। त्रिपुरा, सिक्किम, मणिपुर, मेघालय या असम। ओके, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? मेघालय, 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 मेघालय। चलो देख लेते हैं। तो इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था सिक्किम, ठीक है। तो अभी अभी क्या हुआ है ना, नॉन ट्रेडिशनल स्टेट, ठीक है, जो रबर बोर्ड है ये इंप्लीमेंट कर रही है एक प्रोजेक्ट ताकि वो 2 लाख हेक्टेयर्स को नेचुरल रबर के अंडर ला सके। कहां पर? नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में। जहां ये नहीं किया गया है इसका नाम है सिक्किम। सिक्किम को छोड़ के और बाकी सभी के सभी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में इसको किया जा रहा है। अब अगर हम लोग सिक्किम से रिलेटेड हल्की सी इंफॉर्मेशन ले लें, ठीक है, जो आपसे कई बार पूछा जाता है, <clears throat> Sikkim का जो आप लोगों का, सॉरी, सिक्किम के आपके जो सीएम होते हैं, ठीक है, सिक्किम के सीएम का नाम हो जाता है क्या? प्रेम सिंह तमंग। ओके, इनको याद रखे रहिएगा, प्रेम सिंह अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है सिक्किम से रिलेटेड जो मैं आप सभी के साथ में शेयर करती हूँ। प्रेम सिंह तमांग यहाँ के क्या हो जाते हैं? चीफ मिनिस्टर हो जाते हैं, ठीक है। गवर्नर कौन होते हैं तुम लोग बताओ मुझे। यहाँ का कैपिटल क्या होता है दोस्तों? गैंगटॉक, है ना, ये तो आप सभी लोगों को पता होगा। अब एक बात सुनो, यहाँ का जो ऑफिशियल एनिमल होता है, स्टेट एनिमल जो यहाँ का होता है ना, ये होता है रेड पांडा, ठीक है। तो यहाँ का ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, official animal, official animal is red panda. दो दिन पहले हमने एक डे पढ़ा था, इंटरनेशनल रेड पांडा डे, याद आ रहा है सभी को? मैंने आप लोगों को पढ़ाया था about international red panda day. किसी को याद हो तो फटाफट बताओ, है, है ना? ये होता है हर साल 16 सितंबर को, ठीक है, रेड पांडा डे। इसलिए मैंने बोला कि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ के गवर्नर का नाम थोड़ा सा डिफरेंट है, वो मुझे कम लोगों का दिखा, तो गवर्नर का नाम आप लोग याद रखिएगा, ये क्या हो जाता है? लक्ष्मण आचार्य, ठीक है, यहाँ के गवर्नर का नाम हो जाता है लक्ष्मण आचार्य। ओके, चलो अगला देखो, रिसेंटली कौन सा पोर्टल डेवलप किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा और इसकी लॉन्चिंग की गई थी नीति आयोग मेंबर्स के द्वारा? उद्गम, संचार साथी, प्राण, युवा या उपज? सुनो यार, जो भी लोग चैट कर रहे हो ना, प्लीज स्टॉप दिस चैट। या तो तुम लोग सेशन से चले जाओ, और अगर सेशन में रहना है तो ये चैट मत करो, ठीक है। या तो मैं खुद ही ब्लॉक कर दूंगी एक दिन, जो बहुत ज्यादा चैट करते हो। तो ये काम मत करो जो कॉन्टिन्यूस आप लोग चैट करते रहते हो, ये बहुत इरिटेटिंग होता है और बहुत नॉनसेंस चीज है। क्लास में हो, क्लास के आंसर्स करो, चैट करने के लिए नंबर्स को एक्सचेंज कर लो, फिर चैट कर लेना। चैट करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि सब लोग क्वेश्चन के आंसर कर रहे हैं और दो लोग आपस में बैठ के बातें कर रहे हैं, ये क्या तरीका होता है? हाँ सुनो, तो इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था उपज, ठीक है। अच्छा, उपज इन्होंने लॉन्चिंग करी थी, बेसिकली एक पोर्टल है जहां पे सारी की सारी इंफॉर्मेशन एक जगह पर अवेल करा दी जाएंगी, ठीक है। अब बाकी भी आप लोगों को कुछ और भी पोर्टल्स दिख रहे हैं यहाँ पे। सबसे पहले इसमें क्या दिख रहा है आप लोगों को? उद्गम। उद्गम किसने लॉन्च किया था? उद्गम आरबीआई ने लॉन्च किया था, ठीक है, अनक्लेम्ड डिपॉजिट के लिए। संचार साथी ये डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम्स का होता है, क्यों लॉन्च किया गया था? ताकि किसी का फोन वगैरह खो रहा है तो वो यहाँ से उसको क्या कर सकता है, उसको यहाँ से बेसिकली वापस से ले सकता है, जान सकता है उसके बारे में। युवा पोर्टल दिख रहा है तो ये यंग यूथ के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया था, ठीक है। चलो, तो ये उपज है, उपज का फुल फॉर्म याद रखना, unified portal for agricultural stats, ठीक है। ये क्या होता है? ये हो जाता है उपज, ठीक है। चलो अगला देखो, अभी अभी जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इन्होंने रिफ्यूज किया था कि ये basic structure doctrine at a public of function, इस पे कुछ नहीं बोलेंगे। आपसे पूछा जा रहा है क्या? अच्छा इस क्वेश्चन को अभी रहने दो, ठीक है, इसको मैं जब पढ़ा लूंगी तब करेंगे। रिसेंटली बैंक्स और एनबीएफसीज को डायरेक्ट किया गया आरबीआई के द्वारा कि जो भी प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स हैं इन्हें ये जो भी लोन सेटलमेंट वगैरह हो रहा है इसके कितने दिन के भीतर भीतर रिलीज कर देंगी। तो जब भी लोन सेटलमेंट, आपको मैंने बताया था ना एक केस हुआ था जहाँ पे एक लोगों का प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट वगैरह खो गया था, काफी उस पर लंबा नाटक चला था। तो एक नया इनके द्वारा निर्देश आया जिसमें इन्होंने कहा है कि जितने भी बैंक्स और एनबीएफसीज हैं इन सभी लोगों को जो प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट है ये लोन सेटलमेंट के कितने दिन के भीतर रिलीज करना होगा। ऑप्शंस में आपको क्या दिख रहे हैं, चालीस, तीस, साठ, पैंतालीस या पचास। हाँ भाई, तो इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था थर्टी डेज के भीतर भीतर इन लोगों को क्या करना होगा, रिलीज करना होगा। ओके, सो बैंक्स और एनबीएफसीज को कहा गया आरबीआई के द्वारा कि जो भी प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स होंगे इसको तीस दिन के भीतर इन्हें क्या करना होगा, रिलीज करना होगा जब भी लोन अकाउंट सेटल करते हैं। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने अनाउंस किया कि स्टार्ट करेंगे बीओबी के संग त्योहार की उमंग हॉलीडे कैंपेन, जो कि दिसंबर इकतीस 2023 तक चलेगा। आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन एमडी सीईओ है बैंक ऑफ बड़ौदा के? के नार, के सत्यनारायण राजू, दिनेश खारा, देवदत्त चंद, शांतिलाल जैन या एस सुंदर। यस, ये आसान से सवाल हो गया है ना। इसका आंसर होगा देवदत्त चंद, ठीक है, इसका आंसर होगा देवदत्त चंद। के सत्यनारायण राजू कहाँ के हो जाते हैं? कनारा बैंक, ठीक है। दिनेश खारा कहाँ के हो जाते हैं? एसबीआई। शांतिलाल जैन कहाँ के हो जाते हैं? इंडियन बैंक के, ठीक है। तो ये हम लोग ऐसे भी थोड़े से गेस वर्क से बता सकते थे कि कौन होंगे। देवदत्त चंद जी यहाँ का आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, एस सुंदर भी कहीं के होते हैं क्या? एस सुंदर जो है ये भी कहीं के एमडीसीयू होते हैं? पहले ये <clears throat> लक्ष्मी विलास बैंक जो हुआ करता था उसके एमडी सीईओ इंटरिम बेस पर बनाए गए थे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है फोर्टीन्थ एडिशन हुआ है वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का, कहाँ? वाशी नवी मुंबई में। इसका थीम क्या था? तो ये जो वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस हो रहा है इसका थीम क्या था वो पूछा गया। ऑप्शंस देखो और आंसर करो। पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी Telegram ग्रुप पर, सीए बाय SUSHMITA MAM, ठीक है। होंगे कहीं के, हाँ अब एग्जाम में आप लोगों से पूछा जाएगा तो लिख देना होंगे कहीं के, हमें क्या करना।
ओके, तो क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या जा रहा है ना कि वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस हुआ था, इसका जो थीम था वो क्या था? इसका थीम था विजन 2030 स्पाइसेस। अब स्पाइसेस किस चीज को बता रहा था? स्पाइसेस का मतलब था sustainability, productivity, innovation, collaboration, excellence and safety. ये इस बार जो आप लोगों का वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस नवी मुंबई में हुआ है, इसका फोर्टीन्थ एडिशन था और इसका ये थीम था। ठीक है दोस्तों, चलो अगला देखिएगा जरा। अब यहाँ पे वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस के बारे में लिखा हुआ है कब से शुरू हुआ है, तो यहाँ पे एक जो इंपॉर्टेंट है कि इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है spice board ministry of commerce के अंदर। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो, अ, स्पाइस बोर्ड है कौन सी मंत्रालय के अंदर आती है, या वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस हमारे वहाँ की कौन सी मंत्रालय ऑर्गेनाइज करती है, ये क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, अगला देखो, किसने अज्यूम किया है चार्ज डायरेक्टर ऑफ भाभा का? ठीक है, Bhabha atomic research centre BARC का। ऑप्शंस है श्रीनिवास के स्वामी, संजय श्रीवास्तव, विवेक भसीन, धनंजय जोशी या मालवीय जी। बताइएगा, बताओ भाई। नहीं, श्रीनिवास के स्वामी तुम लोग क्यों कंफ्यूज हो रहे हो? ये ऑडिट ब्यूरो सर्कुलेशन के अभी बनाए गए हैं चीफ, इसलिए तुम लोग इनके नाम से शायद कंफ्यूज होते होगे। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है विवेक भसीन। विवेक भसीन जी को अभी अभी बार्क यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का चीफ बनाया गया है। कुछ और नाम है ध्यान देने वाले, श्रीनिवास के स्वामी ये कहाँ के चीफ बनाए गए थे? ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के चीफ बनाए गए, ठीक है। अच्छा, संजय श्रीवास्तव कहाँ के बनाए गए हैं, किसी को याद है क्या? संजय श्रीवास्तव जी को कहाँ का बनाया गया बताइएगा आप लोग। धनंजय जोशी जी को कहाँ का बनाया गया है? डीपा, ठीक है, डीपा के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। इसके अलावा आप लोगों को निहार मालवीय दिख रहे हैं, निहार मालवीय पेंगुइन हाउस के परमानेंट चीफ अभी अभी बनाए गए थे, है ना, पेंगुइन हाउस। इसका आंसर क्या था? विवेक भसीन। अब मुझे आप लोग ये बताइए संजय श्रीवास्तव कहाँ के चीफ बनाए गए हैं, अगर किसी को याद है तो। अगला देखो क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है। सेबी ने 21.5 लाख रुपए की पेनाल्टी लगाई है Reliance home finance top executive in non disclosure concealing adverse information in forensic audit. आपसे क्या पूछा गया है? रिलायंस होम फाइनेंस के चीफ कौन है? महेश शर्मा, वरुण दास, रविंद्र शरद सुधालकर, संदीप बख्शी या नन ऑफ द अबव। कौन इनके चीफ हैं? हाँ, बी यानी कि कौन? बी यानी कि Varun Das. No, Varun Das is wrong. A भी गलत है। ए में क्या है? महेश शर्मा, वो भी गलत है। देखो शुरू के दो मैं आपको बता देती हूँ। Mahesh Sharma SBI life insurance के चीफ हैं, ठीक है।
वरुण दास कहाँ के हैं? एको एको इंश्योरेंस के, ठीक है। संदीप बख्शी कहाँ के हो जाते हैं? आईसीआईसीआई के। अब हमारे पास ले देके केवल एक ही नाम बचा है, कौन सा नाम बचा है? रविंद्र शरद सुधालकर, तो ये इसके आंसर भी है, ठीक है। चलो अगला, इनमें से कौन से बैंक ने पार्टनरशिप किया है जस्ट पे के साथ और हाइपर यूपीआई की लॉन्चिंग करी है? Yes bank, ICICI, HDFC, SBI या यूको बैंक? किसने लॉन्च किया है हाइपर यूपीआई को? आंसर करना दोस्तों। हाँ, तो ये हम लोगों ने पूरा पढ़ा था, मैंने आपके साथ में पूरी डिस्कशन करी थी कि हाइपर यूपीआई लॉन्च करने वाला कौन था, येस बैंक था, इन्होंने मिलकर के लॉन्च किया है, ठीक है। और क्या होगा बेसिकली, ये लोग आसानी से जो है मर्चेंट्स को <clears throat> अलग अलग पेजेस पे नहीं भेजना होगा, एक जगह आपको लिंक दी जाएगी और आप यहाँ से वहां तक जाकर आसानी से पेमेंट कर सकते हो, अलग अलग बार बार पेजेस पे नहीं स्विच करना होगा। आईसीआईसीआई बैंक से आप लोगों को क्या याद रखना होगा कि इन्होंने आई प्रोसेस को अभी अभी कंप्लीटली क्या किया है, अक्वायर कर लिया है, वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, ठीक है, अगर पूछा जाए तो, ठीक है। बाकी एसबीआई का सिंपली सेव मर्चेंट कार्ड लेकर के आए थे, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो हम डिस्कस करते रहते हैं, इसको आप लोगों को ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, ministry of new renewable energy ने रिलैक्स किया है domestic content requirement norms solar cells के लिए पीएम कुसुम स्कीम के तहत। आपसे पूछा जा रहा है कि कुसुम स्कीम में ऐसे होता क्या है, सुरक्षा, समृद्धि, सरकार, समाधान या समय, समाज, सॉरी, बताइएगा फटाफट बताओ। ओके, तो मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? B. It's okay, it's okay. कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग डी बता रहे हैं, वेरिएशन ही वेरिएशन रहती है हमेशा आंसर्स में, ठीक है। जरा हम लोग देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। देखो एस से आप लोगों से सुरक्षा होता है ना, एस का एस से क्या हो जाता है, सुरक्षा हो जाता है। अब देखो ministry of new renewable energy ने कुछ अभी अभी रिलैक्सेशन दी है पीएम कुसुम स्कीम के तहत। पीएम कुसुम स्कीम को देखना ज्यादा जरूरी है। इसका मकसद होता है कि अपने देश में जो सौर ऊर्जा है, जो सोलर कैपेसिटी है, उसको ऐड किया जाए तीस हजार आठ सौ मेगावाट तक, जिसकी जो टोटल फाइनेंशियल सपोर्ट इसके लिए सरकार अपनी तरफ से दे रही है, ये चौंतीस हजार चार सौ बाईस करोड़ का दे रही है। इसकी लॉन्चिंग कब की गई थी? इसकी लॉन्चिंग की गई थी दो हज़ार उन्नीस में। कुसुम का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रधानमंत्री ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। ये एक डिमांड ड्रिवन स्कीम है जिसकी लॉन्चिंग की गई थी अपने देश में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली चीज। अगला देखो, सितंबर दो हज़ार तेईस में कौन से बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था virtual commercial card cross border transaction के लिए? इंडियन बैंक, इंडसइंड बंधन, एसबीआई या एचडीएफसी बैंक, किसने इसकी लॉन्चिंग करी थी? <clears throat> Good morning.
हाँ, तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सितंबर 2023 में कौन से बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था वर्चुअल कमर्शियल कार्ड, ठीक है, क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन के लिए। तो इसको लॉन्च करने वाला कौन था? इंडस इंड बैंक था, जिन्होंने वर्चुअल कमर्शियल कार्ड लॉन्च किया था। लॉन्च करने का इनका मकसद क्या था? बेसिकली अपने वहां पे जो भी ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं ना, क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन, उसको ईजी बनाना। बाकी कुछ और भी नाम दिख रहे हैं। इंडियन बैंक से आप लोगों को क्या लॉन्च, अ, याद रखना चाहिए, इंडियन बैंक ने कुछ दिन पहले क्या लॉन्च किया था दोस्तों? आईबी साथी, ठीक है, इंडियन बैंक ने कुछ दिन पहले आईबी साथी लॉन्च किया था। बंधन बैंक से क्या याद रखना है, बंधन बैंक को अभी अभी अलाउ किया गया है कि ये सिविल पेंशन डिसबर्स कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सिविल पेंशन डिसबर्समेंट इनको अलाउड है, ये कर सकते हैं, ठीक है। एसबीआई से याद रखिएगा simply safe merchant credit card लेकर के ये आए हैं, है ना, सिंपली सेफ कार्ड, ओके। और एचडीएफसी से तो इतनी बातें होती हैं, ठीक है। चलो खैर अगला देखो, कौन सी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग ने प्लान किया है कैपिटल इन्वेस्टमेंट की 24,750 करोड़ अगले कुछ सालों में 61 फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स पे? Steel authority, gas authority, Indian oil corporation, coal India या फिर पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। क्या आंसर है बताइएगा। ओके, देखो इसका आंसर क्या है दोस्तों, ये करने वाला कौन है? ये करने वाला है कोल इंडिया। कोल इंडिया ने प्लान किया है कि कैपिटल निवेश करेंगे कितने रुपए का? 24,750 करोड़ रुपए का अगले कुछ सालों में 61 फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये खर्च करने वाले हैं, ठीक है। चलो अगला देखो, अभी अभी इंडिया जो है ये कौन से नंबर की कंट्री बन गई है जिसको कि OIML ने अपना सर्टिफिकेशन, अ, जो है दिया है? 13, 15, 21, 11 या 8। ये हम लोगों ने बहुत डीप में डिस्कस किया था, अगर आप लोगों को सभी को ध्यान हो तो, है ना, कि ये बेसिकली वेट मेजरमेंट वाली कंपनीज को दिया जाता है। इसमें यूएसए एक पार्ट अभी तक नहीं है, इंडिया अब इसका एक पार्ट बन गया है। इंडिया कौन से नंबर की कंट्री है जिसको ये अलाउ किया गया, ये सर्टिफिकेशन दिया जाएगा, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? 13, which is correct. India ऐसे विश्व का 13वां कंट्री है जिसको OIML, ठीक है, international organisation of legal metrology ने अपना सर्टिफिकेट दिया है। और अब इंडिया चाहे तो दूसरी कंट्रीज को ये सर्टिफिकेट दे सकता है अगर उसे लगता है कि जो भी मेजरमेंट करने के जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो बिल्कुल सही है, वो स-, उनको दे सकता है, है ना। यूएसए इसका एक पार्ट नहीं है, आप लोगों को ये चीज ध्यान रखनी होगी, ठीक है। चलो अगला, अब देखो जैसे इसके बारे में जितनी भी डिटेल डिस्कशन है ना वो हम लोगों ने अपनी current affairs की क्लास में कर रखी है। तो अगर आप लोगों को चाहिए कि आप लोग पूरा डिटेल्ड पढ़ना है तो उसके लिए आप लोगों को डेली current affairs में आना होगा। और current affairs आप लोगों की कहाँ होती है, वो तो आप लोगों की सुबह छह पैंतालीस Banking Wallah पर होती है, मंडे टू सैटरडे, उसे ज्वाइन करना होगा, ठीक है। चलो देखो अभी अभी कौन से कैबिनेट मिनिस्टर ने लॉन्च किया था एक स्पेशल कैंपेन 3.0 पोर्टल एक फंक्शन के दौरान नई दिल्ली में? पीयूष गोयल, अमित शाह, नरेंद्र मोदी, जितेंद्र सिंह या निर्मला सीतारमन। इसकी लॉन्चिंग करने वाले कौन थे? हाँ भाई, तो मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? जितेंद्र सिंह जी करेक्ट है। जितेंद्र सिंह जी ने अभी अभी क्या लॉन्च किया था? स्पेशल कैंपेन 3.0 पोर्टल एक फंक्शन के दौरान नई दिल्ली में। ये एक डेडिकेटेड पोर्टल है स्पेशल कैंपेन, इसको मॉनिटर किया जाएगा। गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो इसको लॉन्च करेगी 2 से 31 अक्टूबर तक, जिसका फोकस किस पे होगा? स्वच्छता पे, और जो पेंडेंसी होती है अलग अलग ऑफिसेज की, इतनी सारे केसेस वगैरह पेंडिंग है, उसको खत्म करने पे। तो ये इन्होंने 3.0 पोर्टल की लॉन्चिंग करी है। लॉन्चिंग किसके द्वारा, द्वारा की गई है? जितेंद्र सिंह जी के द्वारा हुई है। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। चलो अगला, जैसा गवर्नमेंट नोटिफिकेशन के मुताबिक जितने भी रिपोर्टेड बर्थ और डेथ होंगे हमारे देश में, उनको अब डिजिटली रजिस्टर किया जाएगा सेंटर के पोर्टल पर। कौन सी तारीख के बाद से इसको लागू किया जा रहा है? 30 सितंबर, 1 अक्टूबर, 20 सितंबर, 10 अक्टूबर या 15 अक्टूबर, बताइएगा। मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? 1 अक्टूबर विच इज करेक्ट, ठीक है। तो इसकी लॉन्चिंग की गई है। अब कहा गया है कि किसी भी बच्चे बच्चे की डेथ होती है या कुछ भी, सॉरी, किसी का भी जन्म होता है या किसी भी, किसी की भी डेथ होती है, तो इसको क्या करना होगा, इसको ऑनलाइन आपको प्रमाण पत्र में लेना होगा। और कहीं भी जो भी इंपॉर्टेंट काम होते हैं, जैसे जो भी बच्चा एक अक्टूबर 2023 के बाद से पैदा होगा, तो उनके जितने भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लगते थे ना अलग अलग जगह रजिस्ट्रेशन के लिए, वो नहीं लगेंगे, सिर्फ और सिर्फ उन लोगों का बर्थ सर्टिफिकेट ही पूरा काम कर देगा, ठीक है। चलो अगला, Union Ministry of Fisheries, Animal Husbandry और डेयरी श्री परसोत्तम रूपाला जी ने इनॉग्रेट किया है दूसरा चरण आईसीएआर और सीबा का, ठीक है। आपसे क्या पूछा जा रहा है कि इसको कहां पर किया गया है, सॉरी आपसे पूछा जा रहा है कि ICAR CIBA Institute of Brackish Water Shrimp Farmers Conclave कौन सी राज्य में? उत्तर प्रदेश, असम, उत्तराखंड, ओडिशा, एक और लास्ट में दिया हुआ है कुछ, बताओ। देखो मुझे यहाँ पे दो लोग दिख रहे हैं जो कॉन्टिन्यूअस बातें कर रहे हैं, एक है स्वाति और दूसरी है तुरग, ठीक है। तो मैं सच बता रही हूँ, तुम लोग रेगुलर स्टूडेंट्स हो, तुम लोग आते हो, तो मैं कुछ बार बार ऐसे वार्निंग नहीं देना चाहती हूँ, but when you people are studying try keep studying, ठीक है। क्योंकि ये जो तुम लोग कर रहे हो ना, इसके बाद से ब्लॉक ही हो गए, ये काम मत करो। लास्ट ऑप्शन तो दिख ही नहीं रहा, हाँ वो मुझे भी नहीं दिख रहा, उसके लिए मुझे ऐसे उठाना पड़ेगा, ठीक है। सुनो, और लास्ट ऑप्शन इसका आंसर था गुजरात। सुनो जरा ध्यान दीजिएगा, क्या आपसे पूछा हुआ था कि union minister of fisheries animal husbandry dairying Parshottam Rupala ji ने इनॉग्रेट किया था दूसरा चरण आईसीएआर सीबा, ठीक है, central institute of brackish water aquaculture, ये गुजरात के अंदर किया गया था, जो लास्ट में था, जो आपको नहीं दिख रहा था, चीटिंग कर दी, सॉरी, ठीक है। <clears throat> तो ये गुजरात में किया गया अभी अभी, और 410 एक्वा फार्मर्स थे जो कि इसके अंदर पार्टिसिपेट किए हैं, उन्हें मतलब नई नई चीज़ों को सब बताया बताया जाएगा, इतना हमें डीप में नहीं जाना है, बस ये जानना है कि इसको किया कहाँ गया, इसको किया गया था गुजरात के अंदर, ठीक है। चलो अगला देखो, अगला सवाल। अभी अभी वाइस प्रेसिडेंट और चेयरमैन राज्यसभा के जगदीप धनखड़ जी ने होस्ट किया था नेशनल फ्लैग, इनमें से जो है at which of the following gates of new parliament, ठीक है, तो कौन से गेट पर किया था? आशा द्वार, गज द्वार, गरुदा द्वार, मकर द्वार या फिर शार्दुला द्वार, बताइएगा। ओके, ये अच्छा सवाल है दोस्तों, ये काफी अच्छा सवाल है। ओके, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? गरुड़ा, गरुदा, गरुदा, होशियार हो गए तुम लोग एकदम। सुनो, इसकी जो होस्टिंग की गई थी ये गज द्वार पे की गई थी, और किसके द्वारा की गई थी? वाइस प्रेसिडेंट और राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ जी के द्वारा। गज द्वार की हम बात करें तो ध्यान से सुनिएगा, जो नया पार्लियामेंट, एक मैंने वीडियो बना रखी है नया पार्लियामेंट में, उसमें सारी चीजें मैंने आपको बता रही हैं, तो आप वो देख सकते हो। नया पार्लियामेंट में जो है इसमें छह एंट्रेंसेज हैं, और जो गवर्नमेंट नोड है पार्लियामेंट आर्ट प्रोजेक्ट, जो स्कल्पचर है एलिफेंट और गज का, इसको इंस्टॉल किया गया है ताकि जो एंट्रेंस है नॉर्थ से उसको क्या कर सके, उसको हम लोग प्रोटेक्ट कर सकें। और ये जो एनिमल है ये रिप्रेजेंट करेगा वेल्थ और विजडम, इसलिए उसको वहां पर लगाया गया हुआ है, ठीक है। तो इसके काफी सारे आप लोगों ने जैसे देखा, इसके टोटल कितने हैं, इसके टोटल सिक्स, मतलब तीन एंट्रेंसेज हैं और बाकी इसके छह गार्जियन स्टैट्यूज उधर लगाए गए हुए हैं, ठीक है। एक काम करो तुम लोग वो वीडियो देख लेना, उसमें सब समझाया, वहां पे आपको सब समझ भी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तो हम लोग अभी MCQs ही कर लेते हैं पूरे। सितंबर 2023 में कौन सा प्लेस है वेस्ट बंगाल का जिसको इंक्लूड किया गया था यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में? दार्जिलिंग, शांति निकेतन, सुंदरबंस, मिरिक या दीघा, किसको इंक्लूड किया गया था बताइएगा। यस, यहाँ इंक्लूड किया गया था शांति निकेतन को, ठीक है। शांति निकेतन, अच्छा शांति निकेतन में किन्होंने अपना ज्यादा से ज्यादा, मतलब बहुत लंबी उम्र किन्होंने शांति निकेतन के अंदर गुजारी है, बताइएगा। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने यहाँ पर अपनी लंबी उम्र गुजारी है, ठीक है।
रविंद्रनाथ टैगोर हमारे देश के ऐसे पहले या पूरे एशिया में ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनसे पहले वो पुरस्कार और किसी को नहीं दिया गया था। पूरे एशिया में वो ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, शांति निकेतन में उन्होंने अपने जीवन का सबसे ज्यादा लंबा समय गुजारा है। शांति निकेतन के अलावा ये तो फोर्टी फर्स्ट साइट था अपने देश का, फोर्टी सेकेंड भी दिया गया। फोर्टी सेकेंड किसको दिया गया? होयसाला टेम्पल्स। ठीक है, तो बेलूदी चेनाकेशवा एक और टेम्पल था, है ना, आ, कौन सा, ये तीन टेम्पल्स हैं जिनको क्या दिया गया है, जिनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में लिया गया है। अभी अभी ये होयसाला टेम्पल्स हैं। ठीक है, तो इनके नाम को याद रखिएगा। ये फोर्टी फर्स्ट है और वो जो होयसाला टेम्पल्स हैं फोर्टी सेकेंड है। ठीक है, चलो खैर, इनमें से कौन सी क्रिकेट टीम ने एशिया कप जीता है? पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, इंडिया या नेपाल? हाँ, तो इस बार एशिया कप जीतने वाली कौन सी टीम थी? इस बार की एशिया कप जीतने वाली थी आपकी इंडिया। ठीक है, अच्छा कौन सा एडिशन था एशिया कप का? ये जो एशिया कप हुआ है ये इसका कौन सा एडिशन था, ये भी सभी लोग बताओ जरा फटाफट। <clears throat> डिफीट श्रीलंका स्कोर 50। हाँ, इस बार का एशिया कप थोड़ा सा मजेदार हो गया था, है ना, खतरनाक हो गया था बिल्कुल। खैर तो चलो, एशिया कप आप लोगों का 30 अगस्त से 17 सितंबर तक चला है। इसमें कुल 13 मैचेस खेले गए थे। ठीक है, इसके अंदर कुल 13 मैचेस खेले गए थे और 6 अलग अलग टीम्स थी जो कि पार्टिसिपेट की थी। कौन से फॉर्मेट का होता है ये? वनडे इंटरनेशनल का होता है। ठीक है, इसको आप लोगों को जरा सा याद रखना है। कहाँ कहाँ पर ये गेम हुआ था? तो श्रीलंका और पाकिस्तान के अंदर ये गेम इस बार ही हुआ था। विनर टीम कौन सी थी? विनर टीम थी हमारी आ, इंडिया। और ये कौन सा एडिशन था? तो याद रखना है ये सिक्सटीन्थ एडिशन था। ठीक है, सिक्सटीन्थ एडिशन। ओके, अब मुझे एक बात बताइएगा, मैन ऑफ द टूर्नामेंट कौन था इसमें? Who was the man of the tournament? ठीक है, मैन ऑफ द मैच किसको दिया गया था? ठीक है, अब ध्यान से सुनो, मैन ऑफ द मैच किसको दिया गया था? मैन ऑफ द मैच, ठीक है, सबसे खतरनाक खेलने वाले उस दिन सिराज। ठीक है, दुनिया भर के लोगों की जो स्टोरी लगी हुई थी वो इन्हीं की ही लगी हुई थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि इनके अलावा किसी और की स्टोरी कोई लगाया ही नहीं था, सबके सब लोग किसको लगा रहे थे? इन्हीं को। ठीक है, अच्छा प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट की अगर आप लोगों से बात की जाती है कि प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट कौन थे, तो ये कुलदीप यादव जी थे। ठीक है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट.
मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं current affairs पढ़ा रही थी तो मैंने शायद मोहम्मद सिराज का ही नाम ले लिया था दोनों जगह, या मेरी फाइल में मे बी थोड़ी सी गड़बड़ी थी, तो उसको आप लोग सही कर सकते हो। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट थे कुलदीप यादव, ठीक है। क्यों मैं ये सब बता रही हूँ, एग्जाम में आएगा तो आप लोग कर लोगे आराम से, है ना, ठीक है ना। अगला देखो, हैदराबाद लिबरेशन डे सेलिब्रेट होता है भारत में ताकि कमेमोरेट कर सके उस रीजन की फ्रीडम को, है ना, निजाम रूल और मर्जर ऑफ हैदराबाद स्टेट से। आपसे पूछा जा रहा है कि इसको सेलिब्रेट कब करते हैं, हैदराबाद का लिबरेशन डे कब सेलिब्रेट करते हैं। ऑप्शंस में है 20 सितंबर, 19 सितंबर, 18 सितंबर, 17 सितंबर या फिर 16 सितंबर। कब सेलिब्रेट करते हैं बताइएगा। हाँ, अभी तक की इसमें मोस्ट सक्सेसफुल टीम जो है ये इंडिया बनी है, करेक्ट। चलो, तो अब जब हम लोग इसकी बात करते हैं, इसका आंसर होगा 17 सितंबर। हैदराबाद लिबरेशन डे को हम लोग हर साल 17 सितंबर मनाते हैं ताकि वो जो वो पर्टिकुलर क्षेत्र है उसकी आजादी को हम लोग मना सके। किससे? निजाम रूल और मर्जर ऑफ हैदराबाद स्टेट, ठीक है। तो इसको हम लोग हर साल मनाते हैं 17 सितंबर। कब हुआ था ये? 17 सितंबर 1948, इसलिए इस दिन को हर साल 17 सितंबर को मनाते हैं। यहाँ पे कौन से स्टेट में यशोभूमि यानी कि inter, India international convention centre को इनॉग्रेट किया गया है? नई दिल्ली, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश है गुजरात, ठीक है। यशोभूमि को कहाँ इनॉग्रेट किया गया? ये बहुत खतरनाक चीज बनी है, हम लोगों ने इसके बारे में काफी पढ़ा था, ठीक है, बताइएगा। यस, यशोभूमि का इनॉग्रेशन किया गया है नई दिल्ली के अंदर। कितने रुपए की लागत से बनाया गया है? 5400 करोड़ रुपीस की लागत से इसको बनाया गया है। इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर नाम होगा इसका, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट कन्वेंशन सेमिनार्स वगैरह होंगी वो यहाँ पर कराई जाएंगी। दिल्ली की द्वारका में इसका इनॉग्रेशन किसके द्वारा किया गया, यहाँ अच्छा सवाल बनेगा। इनॉग्रेशन किया गया था हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा, इन्होंने इसका इनॉग्रेशन किया था। कब इनॉग्रेशन हुआ, ये बहुत अच्छा एक और क्वेश्चन है। इसका जो इनॉग्रेशन हुआ है ये हुआ है 17 सितंबर को। 17 सितंबर को किसी का बर्थडे होता है, बताओ। हैप्पी बर्थडे टू यू। कितने रुपए में इसको बनाया गया? इसको बनाया गया था 5400 करोड़ की कॉस्ट में। अच्छा, एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट इस समय कन्वेंशन सेंटर टाइप बना था, इट वाज भारत मंडपम। भारत मंडपम को आईटीपीओ कॉम्प्लेक्स के अंदर इनॉग्रेट किया गया था, जिसके लिए सरकार ने 2700 करोड़ रुपए लगाए थे, ठीक है, याद रखिएगा। हाँ, तो ये बताओ 17 सितंबर को किसका बर्थडे होता है? अगला, कौन एमिनेंट ऑथर है ओडिशा चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक सिस्टर, इनकी अभी अभी मृत्यु हुई। गीता मेहता, मालिनी राजुरकार, सीमा देव, मंगला ना-, नार्लिकार या गी-, गीतांजलि अय्यर, बताइएगा।
ओके, मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? Geeta Mehta, Geeta Mehta, Geeta Mehta, okay great. आओ जरा देख लेते हैं इसके आंसर, इसका आंसर क्या है। इसका आंसर हो जाएगा, अरे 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 कुछ तो हुआ काम। हाँ सुनो, इसका आंसर हो जाएगा गीता मेहता, ठीक है। गीता मेहता जो कि नवीन पटनायक जी की सिस्टर है, इनकी अभी अभी क्या हुई है, इनकी अभी अभी डेथ हुई है, इनको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा हाँ, आप लोग मुझे एक बात बताइएगा कि अजीत निनान जी की भी डेथ हुई थी, ये कौन से फील्ड को बिलोंग करते हैं? अजीत निनान बताइएगा। कार्टूनिस्ट, ठीक है, ये पॉलिटिकल कार्टूनिस्ट थे, इनको याद रखिएगा, ठीक है। चलो अगला देख लो, कौन सा एडिशन था इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे का जिसको सेलिब्रेट किया गया तेईस सितंबर को? Thirty six, thirty nine, thirty eight, thirty seven या रुको लास्ट में क्या है, थर्टी सेकेंड, ठीक है। बताइएगा कौन सा एडिशन था इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे का? थर्टी नाइन्थ मुझे आंसर्स मिल रहे हैं, थर्टी एट था, बहुत क्लोज आके तुम लोगों ने गलत कर दिया, कोई बात नहीं। सुनो, ये जो इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे था इसका थर्टी एट्थ एडिशन था जो अभी हुआ है, ठीक है। और पुनीत सागर अभियान इसको कंजॉइंटली सेलिब्रेट किया गया था ईस्टर्न नेवल कमांड के द्वारा, कब? सोलह सितंबर। बेसिकली ये कब होता है? तीसरा सैटरडे जो होता है सितंबर का, उसमें होता है। सोलह सितंबर कोई फिक्स डे नहीं है, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल कोस्टल क्लीनअप डे होता है जिसके थ्रू ये लोग क्या करते हैं, जो भी कोस्टल एरिया है वहां पे शिप्स वगैरह को डिप्लॉय करके उसको टोटली क्लीन किया जाता है, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो, इनमें से कौन सी मंत्रालय ने कंडक्ट किया था स्वच्छ सागर सुरक्षित Sagar mega citizen led beach cleanup drive 79 locations पे, आठ स्टेट्स में, चार यूटीज में। ऑप्शंस है ministry of science, ministry of new renewable energy, ministry of environment, ministry of earth, ministry of ports. बताइएगा। हाँ भाई, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं?
इसका आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक मेगा सिटीजन, यानी कि सिटीजन भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो एक mega citizen led beach clean up drive इन्होंने लॉन्च किया था 79 लोकेशंस पर 8 कोस्टल स्टेट्स और यूटीज के अंदर, ठीक है। कब लॉन्च किया था? 17 सितंबर जो है, अ, 16-17 सितंबर को इन्होंने किया था। कब? ताकि इंटरनेशनल कोस्टल क्लीन अप डे को हम क्या कर सकें, मार्क कर सकें। ओके, अब जरा एक बात सुनिएगा, एक बच्ची मुझे बहुत टाइम से पूछ रही थी कि ये स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में डिफरेंस क्या होता है। देखो मैं बहुत छोटे से आसान से शब्द में आपको बता देती हूँ कि ये जो बेसिक सा डिफरेंस होता है ना, यूनियन टेरिटरीज की जो गवर्नेंस होती है, जो रूलिंग होती है, वो हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। स्टेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया गया हुआ है, वहां का अपना एक सरकार होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस से उनको बनाया जाता है। हालांकि उस पर भी र-, अ, केंद्र सरकार का हक है, लेकिन डायरेक्ट नहीं है, पहले स्टेट उसको देखती है, फिर केंद्र बाकी चीजों में इंटरफेयर कर सकती है, ठीक है। तो जो भी यूनियन टेरिटरीज होती है इनको डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्न करेगी, और इनके लिए कौन रहता है, इनके लिए हमेशा स्टेट गवर्नमेंट होता है, ठीक है, याद रखे रहिएगा। ओके, 17 सितंबर 2022 जो है एक साल हो गया था successful implementation of which project. 17 सितंबर को, ये मैंने आप लोगों को क्लास में समझाया था बहुत कायदे से। Tiger task force project, elephant project, snow leopard project, turtle, अ, या, अ, सॉरी सी टर्टल प्रोजेक्ट या प्रोजेक्ट चीता। ओके, इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर है प्रोजेक्ट चीता, ठीक है। प्रोजेक्ट चीता को अपने वहां पर लॉन्च किया गया था पिछले साल 17 सितंबर को। इस साल इसका एक साल कंप्लीट हो गया है। चीता का क्या, अ, साइंटिफिक नेम होता है ये आप लोग देख सकते हो, खतरनाक सा। और हमारे देश में जो है 20 चीता आए हैं, 8 नामीबिया से और 12 साउथ अफ्रीका से। इसको एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जितने चीता आए थे उनसे 50% जो चीता है वो अभी तक अलाइव है। और सरकार का यही कहना था कि अगर इसमें से इतने चीता जिंदा रह जाते हैं तो हम लोग इस प्रोजेक्ट को एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट कंसीडर करेंगे, ठीक है। चलो, A is equal to E, yes madam का रूल अलग है बाकियों से, A is equal to E होता है मैडम का रूल। अगला देखो, कौन से भारतीय शहर में चौथा और आखिरी मीटअप हुआ है जी ट्वेंटी का फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप का? अहमदाबाद, कोलकाता, जमशेदपुर, जयपुर, रायपुर। अब तो ये जी ट्वेंटी हमारा देश जो था अब इसको कंडक्ट कर चुका है, अब ये ब्राजील को हैंडओवर कर दिया जाएगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो जी ट्वेंटी बैठक हुई थी इसमें भारत में अभी जो लास्ट वाली फ्रेमवर्क मीटिंग हुई थी ये कहाँ पर की गई थी? ऑप्शंस देखो, आंसर करो। रायपुर, रायपुर, रायपुर। देखो इसका आंसर क्या होगा? रायपुर, छत्तीसगढ़। तो रायपुर के अंदर जो जी ट्वेंटी की फ्रेमवर्क की आखिरी यानी कि चौथी, जो भी अलग-अलग मीटिंग्स की गई है ना, ये चार-चार रही हैं, ठीक है। तो ये जो चौथी और आखिरी फ्रेमवर्क मीटिंग हुई थी ये रायपुर छत्तीसगढ़ के अंदर किया गया था, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। चलो अगला देखो, कौन से शहर में, सॉरी, किस राज्य या यूटी में इंडिया का पहला डेडिकेटेड ओपीडी आया है ट्रांसजेंडर्स के लिए? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, लद्दाख या नई दिल्ली? तो हम लोगों ने पढ़ा था आरएमएल हॉस्पिटल के बारे में कि आरएमएल हॉस्पिटल प्रधानमंत्री मोदी जी के बर्थडे के दिन एक ऐसा ओपीडी लॉन्च किया जो स्पेसिफिकली ट्रांसजेंडर्स के लिए। ये कहाँ पर है? ये है नई दिल्ली में। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। अगला, प्रधानमंत्री मोदी जी ने लॉन्च किया है पीएम विश्वकर्मा स्कीम नई दिल्ली में। कितने रुपए की जो है एलोकेशन इस प्रोजेक्ट के लिए की गई है? दस हजार करोड़, ग्यारह हजार करोड़, तेरह हजार करोड़, बारह हजार करोड़ या फिर पंद्रह हजार करोड़? यस, इसके लिए सरकार ने अपनी तरफ से तेरह हजार करोड़ रुपए दिए हैं। अच्छा, कितने ट्रेड्स के लिए लॉन्च किया गया है पीएम विश्वकर्मा स्कीम? कितने सारे ट्रेड्स के लिए लॉन्च किया गया है पीएम विश्वकर्मा स्कीम को? अठारह ट्रेड्स के लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। कितने तक का कोलैटरल फ्री लोन दिया जाएगा? तीन लाख तक का। शुरू में एक लाख दिया जाएगा, अगर टाइमली रीपेमेंट हो गई तो दो लाख और दे दिया जाएगा, ठीक है। इन लोगों को पंद्रह हजार रुपए भी दिए जाएंगे जो भी इसके लिए आवेदन भरता है अपनी, और उसके साथ में एक टूल किट दिया जाएगा जो भी उनका काम होगा उससे रिलेटेड टूल किट, ठीक है। तो याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगला, रिसेंटली कौन सा इनमें कौन से मंत्रालय ने फ्लैग ऑफ किया था S M V D Narayan health care TB मुक्त express at Udhampur with slogan चलो चले टीबी को हराने? मानसुख मांडविया, भूपेंद्र यादव, धर्मेंद्र प्रधान, स्मृति ईरानी या फिर जितेंद्र सिंह? मुझे ऐसा लगता है सबसे ज्यादा हाइपर एक्टिव जो इस समय मिनिस्टर हैं वो जितेंद्र जी ही हैं। मैंने आप लोगों को बोला भी कि मुझे लगता है सबसे ज्यादा हाइपर एक्टिव जो है वो जितेंद्र जी हैं, तब भी सब गलत बता रहे हैं। समझ रहे हो तुम लोग? मतलब इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा जितेंद्र सिंह जी। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने एक वैन की लॉन्चिंग करी थी चलो चलें टीबी को हराने, आ, उसके साथ में स्लोगन के साथ में। आप लोग मुझे एक बात बताओ जरा सभी लोग, मतलब वही है ना कि हम आंसर शीट तुम लोगों को दे के कह रहे हैं, जैसे मैंने बताया था ना मुझे एक लोग ऑफर कर रहे थे मैं आंसर बता दूं, तो मैंने कहा नहीं नहीं, आज मुझे पछतावा होता है उस बात का, आंसर पूछ लेती। अच्छा सुनो एक बात और यहाँ पे जरा ध्यान से सभी लोग कि, कि <clears throat> हमारे देश में टीबी को एंड करने का जो ईयर है ये कौन सा सिलेक्टेड है? टीबी को किस साल तक एरेडिकेट कर दिया जाएगा, एलिमिनेट कर दिया जाएगा?
2025 होगा, 2024 नहीं होगा, 2025 तक, ठीक है। मेरे साथ में क्या है ना, मैं कई बारी, कई बारी क्या होता है कि मैं कोई कहावत वगैरह सुनती हूँ तो मैं उसे याद करने की कोशिश करती हूँ, याद भी कर लेती हूँ, फिर जब टाइम आता है तो मैं सोचती हूँ कि आज मैं ये वाली कहावत बोलूँ, लेकिन फिर मुझे याद आता है कि इसमें एक दो वर्ड्स मिसिंग हैं, तो इस वजह से मैं कई बारी अपने वो स्पेशल मोमेंट्स मिस कर देती हूँ जब मैं उस कहावत को बोल के हीरोइन बन सकती हूँ वहाँ पर, पर, पर मेरा वो जो हीरोइन बनने वाला ऑरा था वो वहीं पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है, क्योंकि मुझे वो कहावत याद नहीं होती। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि मैं उसे सीरियस नहीं याद करती हूँ। क्यों मैं आप लोगों को इतना लंबा भाषण दे रही हूँ? जब जीए पढ़ते हो ना तो जीए में जैसे मैं कहावत में कई बार एक दो लाइंस को नहीं सुनती हूँ, एक दो वर्ड्स को नहीं सुनती हूँ, ये काम नहीं करना है। तुम लोग को जीए में एक एक वर्ड को पकड़ना है ताकि तुम लोग मूवमेंट पे हीरो हीरोइन बन सको, ठीक है। तो मैंने अपना एक एग्जाम्पल दिया क्योंकि अभी मेरे दिमाग में एक कहावत था जो मैं नहीं बोल पाई क्योंकि मुझे उसका एक दो वर्ड रॉन्ग लग रहा था, इसलिए मैं आप लोगों को कह रही हूँ जीए को ध्यान से पढ़ा करो, ठीक है। सुनो, सब कह रहे हैं सेम ईयर मैम, तो it should not be same. अगला, रिसेंटली यूनियन एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट मंत्रालय एंटरप्रेन्योरशिप मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया skills on wheels initiative NSDC के साथ में, और कौन से बैंक के साथ? SBI, HDFC, Union Bank, Indus India, फिर केनरा बैंक। हाँ, तो इसका आंसर क्या होगा? सब सोच के बता रहे हैं, इंडस इंड होगा क्या मैम, है ना? <clears throat> देखो मेरे साथियों, इसका आंसर होगा इंडस इंड, ठीक है। तुम लोग बिल्कुल सही बता रहे थे, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गिर जाता है, ठीक है। तो यूनियन मिनिस्टर फॉर एजुकेशन और skill development entrepreneurship Shri Dharmendra Pradhan ji और स्पीकर ऑफ लोकसभा ओम बिरला जी ने लॉन्च किया था skills on wheels initiative NSDC के साथ और इंडस इंड के साथ में मिलकर। इस पार्टनरशिप में 60,000 यूथ को एम्पावर किया जाएगा 5 साल में, इस मकसद से कि वो अपना जीवन यापन बेहतर कर सकें। अगला, रिसेंटली आरबीआई ने इंपोज किया था मॉनेटरी पेनाल्टी कौन से कोऑपरेटिव बैंक पे for deficiencies in regulatory compliance? Becharaji Nagarik Sahakari bank, Waghodia Sahakari, Viramgam Sahakari, Baramati Sahakari या ऑल ऑफ द अबव, बताइएगा।
Yes, इसका आंसर क्या था? ऑल ऑफ द अबव। ये हम लोगों ने इसके पहले भी कर रखा है, शायद से आप लोगों को याद हो। इसका आंसर होगा all of the above. Okay, अगला, इनमें से कौन से डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म ने इंट्रोड्यूस किया एक नया फीचर जिसका नाम है लेंस, ताकि वो असिस्ट कर सके यूजर्स को उनकी फाइनेंशियल वेलनेस में? ऑप्शंस हैं पे यू, इंस्टामोजो, मोबिक्विक, कैश फ्री पेमेंट्स या इन्फीबीम। क्या आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सी डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म ने इंट्रोड्यूस किया है एक फीचर जिसका नाम क्या है? लेंस। बताइएगा मुझे क्या आंसर्स मिल रहे हैं? सी, सी यानी कि मोबिक्विक, विच इज करेक्ट। तो जो मोबिक्विक है इन्होंने अभी अभी एक नया फीचर लॉन्च किया है जिसका नाम है लेंस। अब ये लेंस जो है वो अपने यूजर्स को फाइनेंशियल वेलनेस के बारे में बताएगा और उनकी मदद करेगा, इस मकसद से इसकी लॉन्चिंग की गई है। ठीक है, चलो अगला, कौन सा bank Go Brisk Technologies Private Limited के साथ में मिलकर के पार्टनरशिप किया ताकि इंट्रोड्यूस कर सके Brisk Pay account to account solutions design to empower exporters and importers? तो ये ब्रिस्क पे के साथ मिलकर के किसने किया है? ऑप्शंस क्या हैं? Yes Bank, Axis Bank, ICICI, HDFC या फिर कोटक महिंद्रा। बताना जरा, इसका आंसर क्या होगा? येस बैंक। ठीक है, तो जरा ध्यान दीजिएगा, grow Go Brisk Technologies Private Limited जो कि एक cross border payment fintech company है और येस बैंक मिल करके पार्टनरशिप की और इंट्रोड्यूस किए हैं ब्रिस्क पे अकाउंट टू अकाउंट, एक cutting edge suite of solution design to empower exporters और इंपोर्टर्स, तो उनकी मदद करने के लिए बेसिकली इसको बनाए। ठीक है, अगला देखो, रिसेंटली असम गवर्नर श्री गुलाब चंद कटारिया जी ने लॉन्च किया था सरपंच संवाद मोबाइल ऐप राजभवन में। इस ऐप को किसने डेवलप किया है? ऑप्शन है Quality Council of India, Associated Chamber of Commerce, Confederation of Indian Industry, Institute of Nano Science या Centre for Nano and Soft Matter Science. बताइएगा। यस, ये तो हम लोगों ने पूरा पढ़ा था अगर आप लोगों को याद हो। इसको लॉन्च करने वाला कौन था? इसको लॉन्च करने वाला था Quality Council of India, Sarpanch Samvad mobile app, ताकि जितने भी सरपंच वगैरह जो सक्सेसफुल रहे वो आपस में आइडियाज को शेयर कर सके कि कैसे वो लोग अपने क्षेत्र को और बेहतर बनाने वाले हैं, है ना। चलो अगला देखो, अभी अभी नोबेल फाउंडेशन ने अनाउंस किया है कि जो विनर्स होंगे नोबेल प्राइज के, उनका जो प्राइज अवार्ड होगा उसको बढ़ाकर वन मिलियन क्राउन तक कर दिया जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन से देश का national crown is used as a currency? Spain, Sweden, Austria, Netherlands या Poland? Sweden, Sweden, Sweden.
इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है स्वीडन। ठीक है, तो जो नोबेल फाउंडेशन है इन्होंने अनाउंस किया है विनर्स अपने इस बार के नोबेल प्राइज विनर्स को, और ये बताया कि जो भी होंगे इन्हें एक्स्ट्रा वन मिलियन क्राउन दिया जाएगा। ओके, जो, अ, इसका मतलब होगा कि 2023 में जिन भी लॉरेट्स को ये अवार्ड मिलेगा उन्हें 11 मिलियन स्वीडिश क्राउन दिया जाएगा, जो कि लगभग लगभग 8.1 करोड़ रुपए हैं। सोचो कुछ ऐसा करो, नोबेल प्राइज जीत लो, जीवन सेट है कि नहीं बताओ। चलो अगला देखो। According to latest update of IMF global debt database, to what amount the global debt declined in 2022? ठीक है, तो जो IMF की ग्लोबल डेटाबेस आई है इसके मुताबिक बताया गया है कि कितने हद तक जो ग्लोबल डेट डेटाबेस है वो अपने वहां डिक्लाइन हुई है। 400 ट्रिलियन डॉलर, 150, 235, 300 या 445 ट्रिलियन डॉलर। क्या आंसर होगा बताइएगा। सॉरी, ओके एक सेकेंड। और एक अ, अभी किसी ने तो पूछा था स्वीडिश क्राउन या क्रोना। देखो दोस्तों, जो क्रोन होता है ना, क्रोना, उसको कभी-कभी लोग क्राउन रेफर करते हैं। तो यहाँ वाले इस वाले क्वेश्चन में अगर किसी को भी डाउट है तो याद रखिएगा एक बात को कि जो ये क्रोन होता है, krone is sometimes referred to as crown. Okay, तो अगर आप लोग कभी भी इसको बात हो, इसको लेके कंफ्यूजन में मत आना कि हमने तो कभी ये सुना ही नहीं है। याद रखिएगा, मैं यहाँ लिख भी दे रही हूँ, रेफर्ड टू एज क्राउन, इसी को ही क्राउन कहते हैं, ऑफिशियल करेंसी लेकिन नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। तो ये जरा आप लोगों को ध्यान रखना होगा। चलो, और मेरा गलत जवाब दे चुका है। चलो खैर, हम लोग पूछ, हम लोग देख रहे थे कि जो लेटेस्ट अपडेट थी आईएमएफ की ग्लोबल डेट डेटाबेस की, कितने अमाउंट जो ग्लोबल डेट है ये डिक्लाइन हो गया 2022 में, प्री कोविड के तो ऊपर ही है। तो इसका आंसर होगा 235 ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। तो जो ग्लोबल डेट है यानी कि पूरे विश्व भर का जो कर्जा है, पूरे विश्व के कर्जे की बात हो रही है, पूरे विश्व भर का जो कर्जा है ये अभी दूसरे साल में क्या हुआ, ये कुछ कम देखने को मिला है, लेकिन प्री पैंडेमिक यानी कि पैंडेमिक आने के पहले वाला जो था उसके तो अभी तक ऊपर ही है ये, ठीक है। जैसा कि लेटेस्ट अपडेट आई है आईएमएफ ग्लोबल डेट डेटाबेस की, जो टोटल डेट है ये 238% of global gross domestic product पिछले साल के है, 9 percentage points higher than in 2019। US dollar term में जो डेट है यानी कि जो कर्जा है विश्व भर का वो 235 ट्रिलियन यानी कि लाख करोड़ डॉलर है, और यही अगर हम बात करते हैं 2021 में तो 200 बिलियन डॉलर हुआ था। Okay, which of the following state has introduced a special gift deed scheme promoting harmony and resolving property related family dispute? तो इसको लॉन्च करने वाला कौन सा राज्य है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, असम, राजस्थान या छत्तीसगढ़। किसने किया है बताइएगा। ओके, ये बहुत जरूरी है। ये जमीन जायदाद का जो वाद विवाद होता है भयंकर होता है, बिल्कुल खून खराबा। हम लोगों के वहां पे तो दो दोस्त थे अच्छे, उनके घर वालों के बीच में विवाद था, तो वो बेचारे अपनी दोस्ती जाहिर नहीं कर पाते थे कि हम लोग दोस्त हैं, क्योंकि उनके दोनों के घर वालों के बीच में झगड़े थे एक जमीन को लेकर। काफी बड़ी प्रॉपर्टी थी वो, कई करोड़ की, <laughs> तो वो बेचारे दोनों आपस में बात नहीं कर पाते थे, मतलब शो नहीं कर पाते थे वी आर फ्रेंड्स, क्योंकि अगर वो शो करते तो उनके घर वाले गुस्सा होते हैं। वो जैसे पुरानी मूवीज थी वही हाल था उनका। खैर सुनो, तो इसका सही आंसर उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इंट्रोड्यूस किया है गिफ्ट डीड स्कीम, ठीक है। क्या है गिफ्ट डीड स्कीम? योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने इसकी लॉन्चिंग करी है इस मकसद से कि जो भी फैमिली रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं उसको खत्म किया जाए और लोग आपस में भाईचारे के साथ रह सकें। बेनिफिशियरीज जो होंगे अगस्त 5 से लेकर सितंबर 12 तक होंगे और इससे बेनिफिट किया जाएगा लगभग लगभग 43,574 लोगों को, ठीक है। नहीं नहीं, वो दोनों लड़के थे, डू नॉट वरी। सुनो, इनमें से कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है कलाइगनार मगलीर उरुमई थित्तम स्कीम को, ताकि जो भी महिलाएं हैं उन लोगों को एक एक हजार रुपए मासिक दिया जा सके? केरल, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना या तमिलनाडु? इसको लॉन्च करने वाला कौन थे? इसको लॉन्च करने वाले हैं तमिलनाडु सरकार। तमिलनाडु जी ने इसकी लॉन्चिंग करी थी जब, देखो तमिलनाडु सरकार ने इसकी लॉन्चिंग करी थी कलाइगनार मलगीर उलुमई थित्तम स्कीम की, एम के स्टालिन जी ने, ठीक है। और इससे monthly anniversary sorry monthly assistance दिया जाएगा 1000 का महिलाओं को। इसकी लॉन्चिंग की गई थी जब सी एन अन्नादुरई जो कि वहाँ के पहले चीफ मिनिस्टर थे, इनकी जब बर्थ एनिवर्सरी थी, इसी के साथ में क्या किया गया था, इस स्कीम की भी लॉन्चिंग करी गई थी, ठीक है।
Recently union minister of civil aviation और स्टील ने इनॉग्रेट किया था उड़ान भवन, एक इंटीग्रेटेड ऑफिस कॉम्प्लेक्स है। कौन से एयरपोर्ट पर? ओरवकाल, शिवामोगा, सफदरगंज, जेवार या फिर मोपा एयरपोर्ट, कहाँ पर इसकी लॉन्चिंग करी गई है बताइएगा। नहीं, मेरे लिए E is equal to C नहीं होता है, मेरे लिए E is equal to A होता है, ठीक है। हाँ, तो देखो इसका आंसर क्या है दोस्तों, इसका आंसर होगा सफदरगंज एयरपोर्ट, ठीक है। तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने, जो कि हमारे minister of civil aviation steel है, इन्होंने लॉन्च किया था उड़ान भवन, एक इंटीग्रेटेड ऑफिस कॉम्प्लेक्स है, दिल्ली के सफदरगंज एयरपोर्ट में किया है। Ministry of environment forest climate change के मुताबिक इंडिया जो है ये कम से कम 150, इंडिया जो है एटलीस्ट 150 elephant corridors spanning 15 range states across 4 elephant bearing regions. आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो लैंड स्ट्राइप्स हैं एलिफेंट कॉरिडोर वाले, इसमें टॉप करने वाला कौन सा स्टेट है जहाँ पे सबसे ज्यादा देखने को मिलता है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल या त्रिपुरा। सबका E is equal to A होता है तो मेरा E is equal to C होगा। हाँ, इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल, ठीक है। अगला देखो, सितंबर 2023 में कौन सी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने लॉन्च किया था एक नया इंश्योरेंस प्लान जिसका नाम था सेवा, यानी secure earning and wellness advantage. SBI life, Max life, HDFC life insurance, PNB या बीएनबी, पीएनबी मेट लाइफ, बताइएगा। पढ़ाकू बच्चा सुमित, सूते जाओगे कायदे से। चलो इसका आंसर क्या है दोस्तों? मैक्स लाइफ, मैक्स लाइफ, इसका आंसर है Max life. Max life insurance ने लॉन्च किया है सेवा। सेवा का फुल फॉर्म है secure earnings and wellness advantage. ये अवेलेबल होगा दो वेरिएंट्स में, एलीट एंड लाइट। जैसे कि अनाउंस किया गया था रिसेंटली, आरबीआई ने प्लॉट, अ, पायलट किया एक frictionless credit initiative resulting in what percentage substantial reduction in customer acquisition cost for lender. Options हैं 70%, 80%, 60%, 50% या फिर 40%। ओके, इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर होगा 70%। आरबीआई ने जो है पायलट कर रहे एक फ्रिक्शनलेस, ये हम लोग अपनी जो है कल की क्लास में जहाँ तक करेंगे, फ्रिक्शनलेस क्रेडिट इनिशिएटिव, जिससे रिजल्ट किया गया सब्सटेंशियल 70% रिडक्शन कस्टमर की एक्विजिशन कॉस्ट में और लेंडर्स के लिए, ठीक है। चलो अगला देखो, एक बात बताओ, आठ बजे से कोई क्लास क्लास थी क्या तुम लोगों की? क्योंकि सारे के सारे बच्चे आठ बजे धीरे धीरे निकलने लग गए हैं। बोलो। हाँ अगला देखो, सितंबर 2023 में इनमें से कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी ने एंटर किया था पार्टनरशिप इंडियन बैंक के साथ ताकि वो ऑफर कर सके फाइनेंसिंग सॉल्यूशन अपने डीलर्स को? Volkswagen, Hero MotoCorp, Mahindra Mahindra, Tata Motors या फिर मारुति सुजुकी। तो फिर सब कहाँ चले गए? आठ बजे कुछ था क्या? कोई गेम वेम प्लान था क्या? क्योंकि आठ बजते ही सबके सब टरक लिए इधर से। तो यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है कि सितंबर 2023 में कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी है जिन्होंने पार्टनरशिप किया था इंडियन बैंक के साथ ताकि वो फाइनेंस सॉल्यूशंस दे सके अपने डीलर्स को? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा मारुति सुजुकी। ओके, मारुति सुजुकी ने एक पार्टनरशिप किया था इंडियन बैंक के साथ में ताकि वो फाइनेंसिंग सॉल्यूशन अपने डीलर्स को दे सके। दोनों पार्टीज ने साइन किया है एक एमओयू ताकि इस कोलैबोरेशन को फॉर्मलाइज किया जा सके। ठीक है, अगला, सितंबर 2023 में इंडियन ओवरसीज बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था एक online allotment safe deposit locker facility का अपने कस्टमर्स और नॉन कस्टमर्स के लिए। करंट एमडी सीईओ कौन है इंडियन ओवरसीज बैंक के? ऑप्शंस हैं जेके शिवम, अजय कुमार श्रीवास्तव, चंद्रशेखर घोष, एन कामाकोटी या सुनील मेहता। नहीं नहीं, अब बस दस क्वेश्चन और बचे हैं, दस क्वेश्चन के बाद छुट्टी, मौज काटो मौज। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है अजय कुमार श्रीवास्तव। और जरा ध्यान से सुनो, public sector Indian Overseas Bank ने इंट्रोड्यूस किया है online allotment safe deposit locker facility का अपने कस्टमर्स और नॉन कस्टमर्स दोनों के लिए। आईओबी यानी इंडियन ओवरसीज बैंक की जो फाउंडेशन हुई थी 1937 में हुई थी। हेड ऑफिस इनका चेन्नई में होता है। एमडी सीईओ अजय श्रीवास्तव हो जाते हैं। टैगलाइन होता है good people to grow with. ठीक है, on which of the following days World Bamboo Day is celebrated? ठीक है, तो वर्ल्ड बैम्बू डे को हर साल कब मनाते हैं? 19 सितंबर, 20 सितंबर, 18 सितंबर, 21 सितंबर या फिर 17 सितंबर? बताओ भाई। हाँ, आपसे बात की जा रही है वर्ल्ड बैम्बू डे की। ये हर साल हम लोगों के देश में 18 सितंबर को मनता है। ठीक है, वर्ल्ड बैम्बू डे के नाम से इसको रिकॉग्नाइज किया गया था वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। कौन सी साल में किया गया था? 2009 में। वर्ल्ड बैम्बू डे की फाउंडेशन की गई थी कमेश सलम, जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट थे वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन की। वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करते हैं तो जो इनका हेड ऑफिस होता है ये बेल्जियम के अंदर होता है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? कमेश सलम, जो कि इसके पहले वर्ल्ड बैम्बू ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष थे। ठीक है, अगला, सितंबर 2023 में कौन से बैंक ने लॉन्च किया था फाइनेंशियल इंक्लूजन सॉल्यूशन आईबी साथी? ये जस्ट कुछ देर पहले ही मैंने आपके साथ में डिस्कशन करी है। SBI, HDFC, bank of Maharashtra, Indian bank या फिर पंजाब नेशनल बैंक। आईबी साथी को लॉन्च करने वाला कौन था? B for bamboo, B for Belgium. नहीं होशियार हो तुम लोग। <laughs> देखो इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था इंडियन बैंक, ठीक है। तो इंडियन बैंक ने जो है लॉन्चिंग करी थी फाइनेंशियल इंक्लूजन सॉल्यूशन जिसका नाम है आईबी साथी। साथी का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, sustainable access and aligning technology for holistic inclusion. ये जो इनिशिएटिव है ये फोकस करेगा कैसे बेसिक बैंकिंग सर्विसेज दिया जा सके स्टेक होल्डर्स को बिजनेस करस्पॉन्डेंट्स के थ्रू। हर साल 17 सितंबर को हम लोग वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे मनाते हैं। वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे का थीम क्या था? ऑप्शंस देखो और आंसर करो। क्या आपसे पूछा जा रहा है? 17 सितंबर को वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे मनाते हैं, इसका थीम क्या था इस साल? तो अगर हम लोग बात करते हैं इसका थीम क्या था, ये था आप लोगों का engaging patients for patient safety, ठीक है। Engaging patients for patient safety, इस थीम के साथ इस दिन को मनाया गया है। कब मनाया गया? 17 सितंबर को, ठीक है। और बाकी आप देख सकते हो 2019 में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ने स्टैब्लिश किया था वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे को, इस मकसद से कि वर्ल्ड के जो पेशेंट है उनकी सेफ्टी को बरकरार रखना है इंटरनेशनल लेवल पर। अभी अभी Indian javelin thrower Neeraj Chopra ने फिनिश किया था किस पोजीशन पर men's event Diamond League final in Eugene Oregon USA? Second, first, third, fourth या फिफ्थ? गोल्डन बॉय को बहुत दिनों के बाद हम लोगों ने इस पोजीशन पर शायद देखा होगा। हाँ भाई, तो देखो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा second. Indian javelin thrower Neeraj Chopra ने सेकेंड स्पॉट पर फिनिश किया था इस बारी Diamond League final in Eugene Oregon USA. Chainalysis के मुताबिक जो ग्लोबल क्रिप्टो अडॉप्शन इंडेक्स है, इंडिया की रैंकिंग किस नंबर पर है ग्रास रूट क्रिप्टो अडॉप्शन 2023 में? सेकेंड, फर्स्ट, थर्ड, फोर्थ या फिफ्थ? ये एक बड़ी चीज है कि भारत के अंदर भले अभी क्रिप्टो को लेकर के इतनी ज्यादा अवेयरनेस नहीं है, लागू भी नहीं किया गया, लेकिन फिर भी हम लोग अडॉप्शन में फर्स्ट पर थे। कल मेरे पास एक लोग मुझे मैसेज करके कह रही थी क्रिप्टो अडॉप्ट कर लो, मैं तुम्हें कोचिंग दूंगी। तो मैं बोली नहीं, मैं अडॉप्ट नहीं करूंगी, कोचिंग मैं तुम्हें खुद दे दूंगी क्रिप्टो के लिए, पर मैं उसको अडॉप्ट नहीं कर सकती हूँ। खैर, तो देखो इसका सही आंसर था फर्स्ट। इंडिया की रैंकिंग जो है ये पहले पर है ग्रास रूट क्रिप्टो अडॉप्शन में। और टफ रेगुलेटरी एनवायरनमेंट है उसके बावजूद ये फर्स्ट पर है। जो कंट्री रैंक फर्स्ट है ये चार पैरामीटर्स पे आई है, ठीक है। Centralized service value received, retail centralized service value received, DeFi value received और रिटेल डेफी वैल्यू रिसीव्ड। 2022 में इंडिया चौथे नंबर पर था, लेकिन अभी के अगर आप देखो तो अभी फिलहाल में भारत जो है ये फर्स्ट पर आ चुका है।
रिसेंटली आरईसी लिमिटेड ने सैंक्शन किया था डेट फंडिंग तीन हज़ार इक्यासी करोड़ का सेरेंटिका रिन्यूएबल्स को उसके 560 megawatt peak greenfield solar wind के लिए। किस डिस्ट्रिक्ट में कर्नाटका की? बंगलाकोटे, रामगंगा, यादगिरी, गडग या फिर विजयनगरा, बताइएगा। ये बहुत ज्यादा इंटेंस है, इतना इंटेंस नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी अगर पढ़ लोगे तो कुछ खराबी नहीं होगी। यानी आपके देश में कितने लोग उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितने उसको अडॉप्ट कर रहे हैं क्रिप्टो को, है ना, उसकी बात की जा रही है। बेंगलोर तो ऑप्शन में ही नहीं था, बांग्ला कोटे था। <laughs> इसका सही आंसर था विजयनगरा, विजयनगरा, ठीक है। आरईसी लिमिटेड ने सैंक्शन किया था डेट फंडिंग तीन हजार इक्यासी करोड़ तक का renewable energy company Serentica renewables को, ताकि वो 560 megawatt peak greenfield solar project लगा सके। कहां पर? गदक डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर, अच्छा एक मिनट, सॉरी, गदक हम लोगों के ऑप्शन में तो था ही, है ना, तो इसका आंसर गदक होगा। ऊपर इधर वो लिखा हुआ है, ठीक है, गदक के अंदर, ओके। इसको मैं जरा करेक्ट कर लेती हूँ क्योंकि ये हमारे ऑप्शन में था, ओके। चलो अगला देखो, अभी अभी Tata power renewable energy limited ने एक एमओयू की साइनिंग करी है, किसके साथ में? सिडबी के साथ, ताकि वो एक्सेसिबल फाइनेंसिंग ऑप्शंस दे सके एमएसएमई को, ताकि वो क्या अडॉप्ट कर सके। ऑप्शंस हैं solar solution, UPI, purchase in price preference, skill development या नन ऑफ द अबव। यहाँ पे सारे ऑप्शंस आप लोगों को क्लियर दिख रहे हैं। देखो आपसे क्वेश्चन में बोला हुआ था कि टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी, अगर आप लोग यहाँ पे नाम देखते हो टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी, जब नाम में रिन्यूएबल लग गया है तो ऑप्शंस को देख के अपने आप क्लियर होना चाहिए किसी रिन्यूएबल सोर्स के लिए काम करेगा, यानी सोलर के लिए। तो ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, माइंड गेम खेल सकते हैं, है ना। खैर, तो इसका सही आंसर था solar solution. Tata power renewable energy ने एमओयू की साइनिंग करी है small industries development bank of India के साथ, ताकि एक्सेसिबल फाइनेंस कर सके एमएसएमईज को सोलर सॉल्यूशन अडॉप्ट करने के लिए, ठीक है। चलो अभी अभी राहुल नवीन जी को अपॉइंट किया गया था अपने देश का डायरेक्टर ईडी, ये किसकी जगह पर आएंगे? प्रवीण सोनी, संजय मिश्रा, अजय भटनागर, रवि सिन्हा या अरुण गोयल, किसकी जगह पर ये इस पोस्ट पर आने वाले हैं, बताइए। ओके, तो ये भी हम लोगों ने कर रखा है। संजय कुमार मिश्रा जी की जगह अब कौन आने वाले हैं? राहुल नवीन जी आने वाले हैं एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट की पोस्ट पर। फिलहाल में ये special director chief vigilance officer हैं, ठीक है। अभी अभी इंडियन एयरफोर्स ने रिसीव किया था अपना पहला C two nine five megawatt transport aircraft. कौन सी एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर से इन्होंने रिसीव किया था? Airbus, Lockheed Martin, Raytheon, Northrop या फिर जुपिटर एयरक्राफ्ट।
हाँ भाई, ये इन्होंने कहाँ से रिसीव किया था? एयरबस से, ठीक है। तो इंडियन एयरफोर्स को अभी एयरबस से क्या रिसीव हुआ है? C two nine five megawatt transport aircraft, ठीक है, सेविल स्पेन में। आईएमएफ ने ऑर्डर किया था टोटल छप्पन ऐसी C two nine five megawatt aircraft, जिसकी जो वैल्यू है ये है इक्कीस हजार नौ सौ तिरपन करोड़, सॉरी नौ सौ पैंतीस करोड़। अगला, ये हमारा थर्ड लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद दो क्वेश्चन और आ सेशन खत्म। अभी अभी जो है कौन सी एयरवेज, बैंकॉक एयरवेज जो है ये एंटर की है एक इंटरलिंक पार्टनरशिप में, ताकि प्रोवाइड कर सके ग्रेटर कनेक्टिविटी थाईलैंड और बाकी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के बीच में। IndiGo, SpiceJet, Go Air, Air India या फिर एयर एशिया। हाँ भाई, ये किसने किया है? एयर इंडिया ने, ठीक है। As part of its effort to expand its global network, Air India ने एंटर किया एक इंटरलाइन पार्टनरशिप बैंकॉक एयरवेज के साथ, ताकि वो ग्रेटर कनेक्टिविटी दे सके थाईलैंड और बाकी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में। किसको इलेक्ट किया गया था चेयरमैन एबीसी का? Srinivas Swami, Riyad Mathew, Mohit Jain, Vikram Sakhuja, Riyad Mathew. Just अभी मैंने आप लोगों को कुछ ही देर पहले पढ़ाया था, ये दिया गया था श्रीनिवास स्वामी को, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से कौन सी कंपनी ने सैंक्शन किया है 6075 करोड़ का loan renewable energy company Greenko को, ताकि वो 1440 megawatt stand alone pump storage project शुरू कर सके? Power grid corporation, Indian railway, NTPC, power finance या पीईसी? देखो, कभी भी सिर्फ एक एमसीक्यू की क्लास से अगर आप सोचो कि आप लोग एग्जाम लेवल का current affairs तैयार कर लोगे तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि एग्जाम में आप लोगों से डीप और स्टेटमेंट वाले पूछते हैं, तो ये आप लोगों के सिर्फ और सिर्फ रिविजन में हेल्प करता है। कभी भी आप लोग अगर सोचोगे कि आप लोग केवल weekly current affairs करोगे और आपकी तैयारी हो जाएगी, तो ये एकदम गलत है, ये एक मिथ है, हो ही नहीं सकता है, ये बात मैं आपको बता रही हूँ। बहुत ज़रूरी है कि पूरे हफ्ते पढ़ो, तभी जाकर आप लोग जो टेस्ट में परफॉर्म कर रहे हो या ओवरऑल जो पढ़ रहे हो वो आपको कहीं भी हेल्प करता है। चलो खैर, तो यहाँ से पूछा हुआ है कि किस कंपनी ने जो है दिया था, ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? आरईसी। आरईसी ने 6075 करोड़ का लोन दिया था रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी ग्रीनको को, ताकि ये 1440 मेगावाट का stand alone pump storage project setup कर सके, ठीक है। तो हमारी आज की क्लास थी। जो लोग भी through out the time session में नहीं आ पाते हो और ये सोचो कि नहीं एकदम लास्ट मोमेंट पर हो जाएगा, केवल एमसीक्यू कर लेंगे या एक पीडीएफ पढ़ लेंगे, एग्जाम निकल जाएगा, तो मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपको, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो मुझे पर्सनली बताएं मैम हमें किसी ने गाइड किया था कि current affairs मत पढ़ो, उसको लास्ट में पढ़ोगे तो हो जाएगा, ये एक सिर्फ और सिर्फ मिथ है, इस मिथ में मत रहो। अगर कोई गाइड कर रहा है तो वो गलत गाइड कर रहा है, ठीक है। कई बार वो यूट्यूब पे भी लोग आपको कहते हैं यहाँ पे जाके ये वाली पीडीएफ पढ़ लो, ठीक है, तो वो उनके कहने का एक रीज़न होता है जो मैं आपसे यहाँ नहीं बता सकती हूँ, ठीक है।
तो इस बात में मत आया करो कि हाँ वो वाली पीडीएफ पढ़ लिया, वो वाली। अगर कोई पढ़ के निकाल भी ले रहा है तो वो वो था, तुम तुम हो, ठीक है? तुम्हारा और उनका लेवल अलग है और एग्ज़ाम का लेवल अब अलग है। हो सकता है वो एक साल, दो साल पहले निकाले हों, लेकिन अभी और ज़्यादा डीप में चीज़ें आ रही हैं। तो उनका टाइम और आपका टाइम बहुत अलग है, उसको एक में मत काउंट करना, ठीक है? चलो, अब हम लोग फिर मिलेंगे अपनी कल की क्लास में। इसके अलावा सभी लोगों को क्या करना है? सभी लोगों को, अरे खुला हुआ था ये तो, कहाँ गया, ये रहा। सभी लोगों को यहाँ पे जाकर इसका रिमाइंडर सेट करना है। कल सुबह की क्लास में अपनी उपस्थिति रखनी है। डेली आप लोगों की सुबह छह पैंतालीस पर ये current affairs की क्लास होती है, ठीक है, सुबह six forty five M daily basis पर होती है, मंडे टू सैटरडे। और वो जो हम पढ़े होते हैं उसके साथ में कुछ और न्यू क्वेश्चंस की एडिशन करके हम लोग अपने आज के इस सेशन को करते हैं, ठीक है। और सुनो, मुझे ऐसा लगता है कि तुम लोग अंगूठे लगा रहे हो, अंगूठे तो घिस रहे होंगे तुम लोग के, तो लग नहीं पा रहे हैं, तो अंगूठे लगा दो, कम से कम डेढ़ सौ दो सौ तो कर ही सकते हो। सीए में कंफ्यूजन होता है, पहले कुछ दिन करो तो कम से कम एक महीने करो, फिर कंफ्यूजन नहीं होगा। करो, नोट्स बनाओ, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। चलो खैर, अब हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक घर पे रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, मजे में रहो। Thank you for joining. Session अच्छा लगा आपको पता है क्या करना है, और कल सुबह कहाँ मिलना है, ठीक है, ये है चाय पे चर्चा, यहाँ पे कल हम लोग करते हैं, ठीक है। तो ये हमारी एक बढ़िया सी क्लास होगी कल सुबह में। बाकी बाय एवरीवन, जय हिंद, जय Bharat, God bless you, love you.